screen off during call Realme Narjo 20A या फिर Realme Mobile Proximity Sensor not working screen off problem दोस्तो जब भी आप अपने Realme के यानि Realme के Narjo 20A या किसी Realme के other smartphone में जब आप call करते होगे तो आपकी जो screen है automatic off हो जाती होगी call करते हैं ठीक है अब जब off हो जाती होगी तो आप उसे देखते होगा कि वो on ही नहीं होती होगी तो इस प्रब्लम को आपको Realme के नार जो 20A में कैसे fix करेंगे 100% वरकिंग ये वीडियो है तो चलिए शुरू करते हैं और बता आचे हैं सबसे पहले एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे मैं आपके लिए Realme से लिटेट कोई भी वीडियो लेके आऊं तो उसकी notification आपके फोन में चली जाए तो सबसे पहले आपको एक काम करना होगा सबसे पहले आपको अपने फोन का जो डालर होता है उसे अपडेट कर लेजिए आप यहाँ पर जाएंगे प्ले स्टोर पर यहाँ पर लिखेंगे phone by phone by google ठीक है इस तरीके से लिखेंगे तो यहाँ पर उपर ही सो हो जाएगा अगर यह अपडेट के लिए मांग रहा है तो इससे सबसे पहले अपडेट कर लिए चलीए यहाँ से अगर आपने अपडेट नहीं किया है और क्लियर केज कर दीजिए अगर आपको लगता है कि डिल्ड हो जाया कुछ तो मत कीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके बाद आपको एक काम करना होगा अब आपको आपके फॉर्ण के अंदर जितने फालत्यों के अपलिकेशन हैं जादा अपलिकेशन होते हैете उन्हें आप डिलीट कर दीजिए हाटा दीजिए ऐससे करेंगे वह आपको simple से जो भी application delete करनी है उस पर आप long press करेंगे और इस तरीके से उसे uninstall कर देंगे जैसे मैंने आप कर दिया ठीक है ये इस तरीके से next आपको अपने file manager पर click करना है ठीक है जैसी कर दिया मैंने उसके बाद यहाँ phone storage पर click करना है ठीक है यहाँ loading होगा एक बार इस तरीके से आप ऊपर कर देंगे ठीक है और फिर शे आप इस तरीके से नीजे करेंगे और थोड़ा इंतियार करेंगे ठीक है एक से यहने की 5 सेकंड ये 10 सेकंड इंतियार करने फिर ओट्मेटिक इस तरीके से ये page हो जाएगा उसको सिंपल से आप Play Store पे क्लिक करेंगे प्ले सर्विस पे इसका आप यहां से क्या करेंगे सोरी यहां पे आप Clear Catch जितने भी अप्लिकेसन होते हैं उनका आपको Clear Catch करना Clear Data बिल्कुल भी किसी अप्लिकेसन का मत कीजिए नहीं तो आपका फिर से आपको उस अप्लिकेसन में लॉग इन होना पड़ेगा इसलिए आप उसका Clear Catch कीजिए Only Clear Catch इस तरीके से करने का बाद आपकी फॉन की स्पीड है थोड़ी वड़ेगी यानि की स्पीड बढ़ेगी और आपकी प्रॉब्लम सॉल्फ होगी उसके बाद आप यहां पर जाएंगे अपने वलकी सेटिंग में और यहां पर आपको डूढ़ना है आपके फॉर्परॉपर उप्सन आपको मिल जाएगे डवलपर उप्सन पे आप जाएंगे इस तरीके से आपको डवलपरॉपर उप्स wonder में जाना है अब यहां पर यहां पर आपको एक काम करना होगा है मैं यहां पर बताऊंगा जेसी की रनिंग सर्वसेस पर अब क्लिक करें में और यहां लोडिंग होगी उसको बक्र सेटिंग पर क्लिक करना है और इस टॉप कर दीजी से आप बाहर निकाल दीग इस एटिंग यह तो फिर आपको फिर और डापप उन कर20 ना आँ ठीक है जैसे में ऊपर आ रहा हूं तो यहां पे आपको एक काम करना लिए यहां का कुरा को बंद कर दिछी सब्सक्राइब कर लिए और गर पहुते कहलें है तो इसके बाद आपको एक काम और यहां करना हो एक तरहां नहीं रखना है तो आप यहां देख सकते हैं यह कर लिया है उसके बाद आपको एक option और होता है जिसे आपको करना होता है जैसे कि आपको एक काम और करना है अब आपको क्या करना है आपकी फिर भी problem आपको क्या करना है अपने वाल की सेटिंग में जाना है अब यहां पर आपको डाला है प्रेस उपर आ गया अपर प्रेस पावर वटन टू एंड गॉल इससे मैंने क्लिक किया अब इस option को आप कर लेजिये जब भी आपका आप जब कॉल लगा है और आपको यह लगए कि आप call कैसे कटेगी तो इस option को आप on कर लीजी अब जब call लगाएंगे तो आपको अपने power वाले बटन को यह वा दवाना है call automatic कट जाएगी ठीक है और आपकी screen आपको 5 second आपको power वाले बटन को दवाना है उसका automatic on हो जाएगी ठीक है पांच second तक बस ठीक है तो जीसे हम बंद कर दें तो मैंने इसे यूज़ करूँगा क्योंकि मेरा फॉन सही चल रहा है तो फ्लाल इस वीडियो में लेता हूं विदा आपकी जो problem है वो सही होगी होगी जैन